मैं भारत को भारती अताकी माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ और एक परिवर्तन करना चाहते हैं हम इस देश की नियाए व्यवस्था हमारे यहां अंग्रेजों के कानून चल रहे हैं IPC, Indian Penal Court, CRPC, Criminal Procedure Court, CPC, Civil Procedure Court यह सब अंग्रेजों के हैं इनके आधार पर नियाए नहीं मिल सकता क्योंकि यह अनियाए करने के लिए बनाए गए थे सारे खानून यह कानून ऐसे गोल-गोल जलेवी की तरह से हैं जिनको आप कभी पढ़कर समझी नहीं सकते नियाए का हम विलेगा और कारण इसका यही है कि इन कानूनों का इंटर्प्रेटेशन करने के लिए बड़े-बड़े वकील लगते हैं अदालत में मैं वादी और दूसरा प्रतिवादी हमको वकील की जरूरत क्यों होनी चाहिए मैं सीधे मेरी बात कहूं अदालत में प्रतिवादी अपनी बात कहे फैसला आना चाहिए लेकिन ये कानून जो गोल-गोल जलेवी की तरह से बनाए गए हैं इनके घंचकर में वकील लगते हैं और वकील अपने स्वार्थ सिद्धी में लगे रहते हैं वकीलों को कभी ये दिल में नहीं आता कि मुकदमे का फैसला जल्दी हो जाए वो कहते हैं तारीख पर तारीख तारीख पर तारीख पढ़ती जाए हमारी जेब गरम होती जाए अन्याए है ये न्याए नहीं और सबसे बड़ा अन्याई ये है कि मुकदमे का फैसला 20-20 साल नहीं आता 25-25 साल नहीं आता 30-30 साल नहीं आता वादी मर जाता है प्रतिवादी मर जाता है मुकदमा चलता ही रहता है हमारे देश की अदालतों में साड़े तीन करोड मुकदमे इस समय चल रहे हैं एक वादी एक प्रतिवादी तो साथ करोड हिंदुस्तानी चपले रगड़ रहे हैं नियाई के लिए लेकिन फैसले नहीं आ रहे हमारे एक चीफ जस्टिस हुए इस देश में उन्होंने एक दि हल करेंगे तो तीन सो साल में ये मुकदमे फैसले दे पाएंगे अब तीन सो साल तक कौन इंतजार करेगा वादी की प्रतिवादी हमें ये नहीं चाहिए नियाए विवस्था हमको ऐसी नियाए विवस्था चाहिए जो अंग्रेजों के पहले इस देश में थी मैं आपको एक उधारन देता हूँ एक राजा था इस देश में उसका नाम था चंद्रगुप्त विक्रमा देती बड़ा नियाए प्रिये राजा था उसकी अदालत में एक मुकदमा आया दो माताई थी एक बेटा था एक मा कहती थी बेटा मेरा दूसरी मा कहती थी बेटा मेरा दोनों लड़ रही थी राजा के सामने मुकदमा था कि बताओ असली मा कौन है तो राजा ने का तलवार ले ओ बच्चे को आदा आदा काट दो आदा एक माँ को दे दो आदा दूसरी माँ को दे दो तो तलवार आ गई बच्चे को काटने के लिए जैसे ही तलवार उठाई राजा ने असली माँ चिलाने लगी नहीं नहीं बच्चे को काटो मत पूरा का पूरा दूसरी मा को दे दो जिन्दा तो रहेगा राजा समझ गया असली मा यही है जो बच्चे को कटता हुआ नहीं देख सकते राजा ने क्या किया नकली मा से बच्चा चीना असली मा को दे दिया मुकदमे का फैसला दो मिनट में हो गया ये था भारतिय नियाए अब मैं आपको कहता हूँ इसी मुकदमे को लेकर आप I.P.C. में आ जाएए हमारी अदालत में C.R.P.C. में आ जाएए Indian Evidence Act में आ जाएए मैं चैलेंज देता हूँ पचास साल मुकदमा चलेगा दोनों माताएं बुड़ी होके मर जाएएगी बच्चा भी जबानों के बुड़ा हो जाएगा फैसला कभी नहीं आएगा ये अंग्रेजी नियाए व्यवस्ता हमको नहीं चाहिए हमें भारतिय नियाए व्यवस्ता चाहिए और उसके लिए नए कानून और वो नए कानून बनाने का काम हम इस देश के बुड़िमान लोगों से करवाएं और उनको लागू कराएं वो हम चाहते हैं